और नए साल के मौके पर एक बेहद डरा देने वाली खबर सामने आई। जम्मू कश्मीर में नए साल के मौके पर माता वैष्णो देवी भवन में भगदड़ मच गई। इस हादसे में अब तक 12 लोगों की मौत हो चुकी है। मरने वालों में दो महिलाएं भी शामिल हैं। वहीं 20 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। फिलहाल राहत और बचाव कार्य जारी है। अभी तक स्थानीय प्रशासन की तरफ से लगभग 12 से 14 लोगों को रेस्क्यू किया जा चुका है। हालांकि घायलों की कुल संख्या के बारे में जानकारी नहीं मिल सकी है। कल नए साल के मौके पर बड़ी संख्या में लोग कटरा में माता वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए आए थे। इस दौरान भीड़ में धक्का मुक्की होने के बाद भगदड़ मच गई और कई लोग घायल हो गए। कटरा अस्पताल के बीआरओ डॉक्टर गोपाल दत्त ने बताया कि अभी तक हमारे पास 12 लोगों के मरने की जानकारी आई है। आधिकारिक आंकड़ा अभी नहीं बताया गया है। डॉक्टर गोपाल दत्त ने बताया कि घायलों की कुल संख्या के बारे में अभी स्थिति स्पष्ट नहीं है। मृतकों का पोस्टमार्टम कराया जाएगा। वहीं घायलों का इलाज नारायण अस्पताल में चल रहा है। धक्का मुक्की रात के करीब ढाई बजे शुरू हुई थी। सुबह होते होते ये खबर सामने आ गई और बेहद दुखद खबर है। मां वैष्णो के मंदिर में भगदड़ मच गई और इस भगदड़ में कई लोगों की जान चली गई। तो मां वैष्णो के मंदिर में दर्शन करने के लिए श्रद्धालु भारी संख्या में पहुंचे हुए थे, लेकिन अचानक धक्का मुक्की होने लगी। धक्का मुक्की के बाद भगदड़ मच गई और इस भगदड़ में 12 लोगों ने अब तक जान गंवा दी है। कई लोग घायल बताए जा रहे हैं जिनका इलाज किया जा रहा है।